नमस्ते आप सबीकों, आप सब का स्वागत है मेरे चानल काईवल टेरो में तो आज हम देखेंगे कि ये जो जो भी चीज है आपके दिमाग में वो चीज होगी या नहीं होगी और ये चीज कुछ भी हो सकती है ये हो सकता है आप अपने नए जॉब के बारे में पूछें कोई वीजा के बारे में पूछें वीजा लगेगा की नहीं लगेगा और, या फिर, you know, किसी भी तरीके का question, होगा या नहीं होगा, वीजा लगेगा नहीं लगेगा, बहार जाके रहेंगे नहीं रहेंगे, सेम घर में रहेंगे नहीं रहेंगे, शादी होगी नहीं होगी, इसी इंसान से शादी होगी नहीं होगी, यह relationship successful रहेगा नहीं होगी, ग इसी भी तरीके का question पूछे और हम देखेंगे हमारा answer हम mostly yes no में ही देखेंगे अगर कहीं पर कुछ होता है तो हम शायद detail में जाने की कोशिश करेंगे बट यह बिल्कुल short reading है और इसमें हम सिफ question पर focus करेंगे और देखेंगे कि वो चीज होगी या नहीं होगी तो हमारा पास seven piles है pile one, pile two, pile three, pile four, pile five, pile six, pile seven I hope pile seven देख पा रहे हैं यह clear quartz है तो थोड़ा देखना मुश्किल होगा इतने design वाले tablecloth के बाद तो बिल्कुल है एक बार फिर से बोलू पाल one, pile two, pile three, pile four, pile five, pile six, pile seven, pile one यह है black obsidian pile two यह है, tiger eye pile three यह है solar pricus के लिए brown stone, pile four है green stone, green aventurine, pile five है यह blue stone pile six है यह purple stone and pile seven है यह white stone so question पूछे एक question के लिए एक पुछेशन के लिए एक पुछेशन के लिए एक पीक करिएगा हो सकता है, आप multiple question पूछ सकते हैं आज का दिन अच्छा होगा, नए होगा मुझे achievement मिलेगी, नए मिलेगी, acknowledgement मिलेगी, नए मिलेगी promotion मिलेगा, नए मिलेगा so जितने भी questions हैं आपके मन में आप पूछे और उसके हिसाब से pile पिक करेगा तो पहले question पे focus करेंगे, फिर pile pick करेंगे, फिर reading देखेंगे, time stamp में जाके, फिर अगर दूसरा question है तो उस question पे focus करेंगे और फिर time stamp पे जाके वो pile देखेंगे, जो पी pile आपको most drawn कर रहा है तो question पूछे, pile पे ध्यान दीजे और उसके बाद आप अपने time stamp पे जाके उसका answer देख सकने और फिर से वापसा के कोई और question पूछ सकते तो जितने question पूछ रहे हैं, पूछे, एक question के लिए एक pile चूस करिएगा प्लीज, जिस भी pile की तरफ आप बहुत strongly drawn हो रहे हैं लगता है कि बस यही है इस सवाल का जवाब, इस वाले wand में है तो उसको पिक करिएगा, ठीक है अलग-अलग question के लिए, अलग-अलग different time पे answers देखेगा, अलग-अलग question के लिए, अलग-अलग time पे readings देखेगा, ठीक है जितने question पोछन पोछन चाहें, आप पूछ सकते हैं, विट हर question के लिए एक pile होगा सेम, ऐसा भी हो सकता है कि दो अलग-अलग question के लिए, सेम pile आपको मन हो, पिक करने का, तो वो भी सही है और अलग-अलग pile भी पिक कर सकते हैं, वो भी सही होगा, ठीक है जैसे एक question पोछा की नौकरी लगेगी की नहीं लगेगी, दूसरा question पोछा, शादी होगी की नहीं होगी दोनों के लिए एक pile आया, तो वो एक choose कर लिया बट एक time पे एक ही question पोछेगा, ठीक है पहले पूछे नौकरी लगेगी की नहीं लगेगी, फिर ये pile सुना, फिर पूछे शादी होगी की नहीं होगी फिर दुबारे ये pile सुनेगा, क्योंकि शादी के context में आपको कुछ और समझ में आये जादे explain कर रही हूँ शायद मैं, बठाँ आप समझ गए होंगे अब तक, ठीक है तो आप अपना question पोछे और pile pick करें, हम शुरू करेंगे अपने pile 1 से इन सब को यहां रख दू, same sequence में नहीं तो भूलने के chances बहुत जादा है, है ना तो नमस्ते pile 1, यह उन लोगों के लिए जिन्होंने यह black stone चूज किया है, यह mostly नजर ना लगने के लिए कई बार लोग यूज करते हैं, कई बार आपके अंदर stability नहीं होती तो यह stone यूज किया जाता है, यह आपकी grounding के लिए होता है, कुछ लोग बहुत जादा egoistic हो जाते हैं, उनके लिए भी बहुत अच्छा है, तो आप अपना question पोचिए और स्वे focus करिए और हम देखेंगे कि यह चीज बहुत सारे कादस है, यह चीज होगी या नहीं होगी बहुत सारा काम कर रहे हैं आप अरड़ी इस चीज के लिए जो भी यह चीज है, या तो बहुत जादा prayer कर रहे हैं इसके लिए, या बहुत सारा काम कर रहे हैं इसके लिए improving health so आप बहुत सारे महनत कर रहे हैं, पायल वन और इस चीज के लिए जो कि बहुत अच्छी बात है बट अभी और भी बहुत सारा काम करना बाकी है, थोड़ा काम आपको करना है और थोड़ा काम आपको भागे पे छोड़ना है तो हाँ ये चीज होगी लेकिन अभी अपना समय लगा कर होगी ठीक है, चीजें थोड़ी सी slow move कर रही होगी लेकिन ये चीज होगी, फॉर शूर होगी अपना confidence lose मत करिए, अपना focus lose मत करिए लगी रही है, ठीक है, five of cups, knight of coins और ये five of wands हाँ, चुकी चीजें थोड़ी सी slow चल रही है, pile one आपको बहुत सारा doubt हो सकता है इसके उपर बिलकुल doubt मत करिए, आप अपना काम कर रहे हैं, universe अपना काम कर रहा है ये चीज possible है, और ये चीज होगी, लेकिन इसके पीछे बहुत सारा काम करना पाकी है, काम चल रहा है, थोड़ा सा समय लग सकता है, जिसकी वज़े से आपको बहुत सारा confusion होगा, बहुत सारा tension होगा, negative feelings बहुत सारी जिसमें कई बार आपको लगता होगा कि आप गिव अप कर दें, लिकिन गिव अप मत करिये, क्योंकि ये चीज होगी, इसमें बहुत सारा काम बाकी है, काम हो रहा है, अपने समय पर ये चीज होगी, ठीक है, प्लीज पाइल वन, आज के लिए इतना ही, लाइक, शेर, सब् आज आए, सो, कुछ बड़ी विश है, जो कि जिसे आप बहुत ज़्यादा आज है, जिसे होगी या नहीं होगी, देखें, ट्रस्ट, बिलकुल होगी, बिलकुल होगी, आप ट्रस्ट करिये, इसके उपर ये चीज जरूर होगी, पाइल, टू, और आपको अपने इंट्यूशन पर भी ट्रस्ट करना है, अपने इंट्यूशन पर ट्रस्ट करिये, जब आपको ऐसा लगे ना कि क्या हो रहा है, काम आगे बढ़ रहा है, नहीं बढ़ रहा, आप अपने अंदर जहांक कर देखे, आपको अपने आप उस चीज का जवाब मिलेगा तो अपने intuition पर भरोसा करिए भगवान आपसे बाते कर रहे हैं भगवान आपको अलग लगतरी के से रास्ता दिखा रहे हैं बटा आप उस पर भरोसा करिए भगवान पर भरोसा करिए दफूल आपको रिस्क लेने की जरुवत है यह चीज तब होगी जब आप रिस्क लेंगे जब आप चीजों को थोड़ा सा करने के बाद छोड़ना शुरू करेंगे फोर उफ स्पेर और वन उफ हेजोग्स हाँ यह हो सकता है कि कुछ चीजें आप किया तो आपकी लाइफ में यह एक बड़ा सा बदलाव है चीजें बदल जाएंगी इसकी बाद आपकी लाइफ में तो इस वज़े से आपको लग रहा है कि रिस्क लिया जाए या ना लिया जाए या तो फिर इसलिए आप शायद आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं इस वज़े से तो यहाँ पर कहीं पर ट्रस्ट का लाख है क्योंकि चीजें आपको clear नहीं है आपको चीजें प्लान करके clearly जब रास्ता पूरा पता हो उस रास्ते पर जाना ज्यादा पसंद है rather than adventurous होना लेकिन यहाँ पर आपको बगवान कह रहे हैं कि हाँ यह चीज होगी हाँ यह चीज नहीं हो सकती है आपके लिए हाँ यह चीज बदल सकती है आपके पूरे जीवन को लेकिन आपको अपने आपको रोक कर नहीं रखना है रिस्क लेजे और अपने पर और उपर वाले पर भरोसा रखे ठीक है पाइल 2 तो यह चीज बिल्कुल होगी कितना अच्छा है पाइल 1 और पाइल 2 दोनों में हाँ अंसर आया आप से मैं जल्दी मिलूंगे अपने अगले वीडियो में प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलेगा अपना ध्यान रखे हम जल्दी मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते अब हम चलेंगे पाइल 3 की तरफ नमस्ते पाइल 3 यह उन लोगों के लिए जिन्हों ने यह और इंच टाइप का स्टोन चूस किया स्टोन वांड चोटा सा है तो स्टोन मुह से निकल रहा है तो आप अपने क्वेस्चन पर ध्यान दीजे और हम देखेंगे कि यह हो गया नहीं एक दम से गिरा एक आप किसी चीज को ना मन से लगाकर और बांध करके रखा है और आप आगे बढ़ने पा रहे हैं यह चीज आगे तबी बढ़ेगी जब आप मन में वो चीज को निकालकर आगे बढ़ जाएंगे तो ही आगे बढ़ेगी तो फॉर एग्जाम्पल आप किसी रिलेशन से मूव आउट नहीं कर पा रहे है तो वो मूव आउट आप तभी कर पाएंगे जब कि आप उसको अपने आपको माफ करें आप सामने वाले को माफ करें और आप situation को छोड़ दें तभी आप मूव कर पाएंगे ठीक है हमारे पास है the mystery eight of flowers nine of tecups तो पाएंगे यह जो भी चीज है यह आपके हाथ में है कि यह होगी की नहीं होगी क्योंकि आपको बहुत सारी चीजें छोड़ कर especially आपका thought हो गया आपका गुसा हो गया आप किसी चीज़ पर दुखी है कोई ऐसी feeling है जो आपको दुखी करती है परिशान करती है उसको छोड़ करके आगे बढ़ना है या फिर आप कहीं पर दर के मारे फसे होएं जैसे आपको यह लगेगा बार बार example आ रहा है example जो आ रहा है मेरे दिमाग में वही आ रहा है कि आपको बार बार लग रहा है यह जोड़नी चाहिए नहीं चाहिए क्या कभी में इस situation को या इस job को छोड़ पाऊंगा या छोड़ पाऊंगी तो भगवान कह रहे है कि जो था वो था उसको छोड़ो और आगे देखो जैसे ही आगे देखोगे तब ही आगे बढ़ोगे तो कुछ चोड़ना है आपको माइंसेट चोड़ना है एक डिपेंडेंसी चोड़नी है एक फिजिकल डिपेंडेंसी हो या इमोशनल डिपेंडेंसी हो उसको चोड़ना है एक डर चोड़ना है तब ही आप आगे बढ़ पाएं आज के लिए बस इतना ही, please like, share, subscribe जरूर करिये, मैं आपसे जल्दी मिलोंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखे, नमस्ते, अब हम चलेंगे पाइल 4 की तरफ, पाइल 4, Green Aventuring, कहीं पर एकदम से मुझे फीलिंग आई कि आपको अपना मन खोल करने की जरूरत है, अपने आपको ओपन करने की जरूरत है, मुझे नहीं पता ये मेसिज किस के लिए है, लग तो राए, सब के लिए है, लेकिन कहीं पर आपको ओपन अप होने की जरूरत है, सामने वाले को space देने की जरूरत है, सामने के thought को space देने की जरूरत है, कुछ न सारे काद्स हैं, हम एक ही ढून रहे हैं, होगा या नहीं, बर्गवान प्लीज बताएए रीकंसटर आप इस चीज पर मन ना ऐसे बांद के बैठे हुए हैं कि मुझे तो ऐसा चाहिए ही चाहिए पाइल फोर, आपको ये समझने की जरुद था कि आपको चाहिए है ये चीज, आपको क्या सच में चाहिए क्या, जो एक्जाम्पल मेरे मन में आ रहा है वो ये आ रहा है कि कोई एक, कोई एक इनसान है मान लीजे और आप उसको बहुत पसंद करते हैं और आप कुछ भी कर सकते हैं उस इंसान को अपने जीवन का हिस्सा बनाने में पर क्या सच में वो इंसान भी आपके लिए उतना ही वैसे ही फील करता है जैसे आप उसके लिए फील करते हैं क्या आप अपनी बात को फोर्स कर रहे हैं उस इंसान के उपर क्या आप चीजों को force कर रहे हैं situation के उपर ठीक है Hierophant 9 of tea cups और the tower हाँ file 4 ऐसा हो सकता है कि जब आप reconsider करें इस चीज को मतलब यहाँ पर भगवान आपको कह रहे हैं कि आपका जो भी question उसको reconsider करें अगर आप reconsider करें उस चीज को तो शायद चीज़ें अचानक से आपके जीवन में न उथल पुथल हो जाएं बिकर जाएं आपको समझना आए कि आप चीज़ें कैसे manage कर सकते हैं तो उसको थोड़ा सा समझ कर चलिए जैसे आपना situation को समझना शुरू करेंगे example दो तो आपको आपको लग रहा है कि मुझे यहीं रहना है मुझे जॉब नहीं चोड़ना मैं settled हूँ इतने सालों से एकी काम हो रहा है बहुत अच्छे से हो रहा है बहुत knowledge है experience है और काम अच्छा चलता जा रहा है तो यहां पर आपको भगवान कहरें तो बहुरा सोचो सामने और opportunity हो सकती है हाँ हो सकता है कि बहुत सारे चीज़ें आपकी life में बदल जाए आपका daily routine बदल जाए नोकरी चेंज करने से जगे बदल जाए इस चीज से और अगर आप नहीं यह चेंज करेंगे तो universe यह चेंज करेगा मेरे जरी universe आपको इस reading के जरी बता रहा है कि आपको जो भी है इसको reconsider करने की जरुत है एक बार आप अच्छे से देखेंगे कि या तो चीज को reconsider करने की जरुत है या जो आपने path follow कर रहे है उस चीज तक पहुचने के लिए उसको reconsider करने की जरुत है कहीं पर reconsideration की जरुत है एक बार अगर आप चीजों को समझ गए तो फिर सब कुछ अच्छा है तब फिर nine of cups है सब कुछ आपके हिसाब से आपकी मर्जी से आपकी fulfillment के लिए होगा लेकिन आपको या तो रास्ता री कंसेडर करना है या तो मन्जिल ही री कंसेडर करना है ठीक है पाइल पोर आज के लिए बस इतना है हम आप से जल दीने लेंगे अपने अगले विडियो में तब तर के लिए अपना ध्यान रखेगा प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेगा प्लीज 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 थैंक्यू वेड़ी मच नमस्ते पाइल 5 यह रहा पाइल 5 आप लोगों ने ये ये ब्लू चितकबरा टाइप का बॉन्ट चूस किया है कमिनिकेशन बहुत क्लियर नहीं है यहां पर पाइल 5 कहीं पर है जहां पर बातों का बुरा लग जारा है एक दूसरे को जहां पर चीजें हर्ट कर जारी है तो चलिए देखते हैं ये चीज होगी या नहीं होगी जो भी चीज आप सोच रहे हैं वो होगी या नहीं होगी पाफिक टानी बिल्कुल होगी अभी समय बिल्कुल सही है बिल्कुल लगे रही है होगी एकदम होगी इसका समय आ गया है अगर अभी तक आप इंतजार कर रहे थे, तो इस चीज का समय आ गया है, एक और कार हम लेंगे, और फिर देखेंगे, एक अफ स्पेर, क्वीन अफ हेजोग्स, एन दे मिजिशिन, तिंक पॉजिटिव, ये आपका है, ये आपके साथ रहेगा, हो सकता है, कुछ communication gap है, कहीं पर कुछ चीज कलट समझी झा रही है, उस पे वर्क करिये, वो communication की वजहे से आपको कहीं पर stress हो रहा है, आप चीज़े मैगू ले रहे हैं, उस पे वर्क करिये, क्योंकि आप मेंजिशिन है, आप जैसा सोचेंगे, जासा ड्राइव करना चाहेंगे, आपको आपके प्यारे प्यारे अंडे बच्चे बनते हुए दिखेंगे मुझे पता नहीं कैसे बोलना चाहिए लेकिन आप एक संतुष्ट मा हैं जिसके पास हिल्दी बच्चे हैं ठीक है और ऐसी ही फीलिंग होगी आपके अंदर एक अकम्पलिश्मेंट की पाल गुड़ लग अभी तक के सारे पाल में यह वाली सब सची फीलिंग है ठीक है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा हम जल्दी मिलेंगे अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते अपना ध्यान रखिए नमस्कार चलिए हम चलते हैं पाल 6 की तरफ नमस्ते पाल 6 यह उन लोगों के लिए है जिन्हों ने यह पॉपल वांड चूज किया है तो आप अपने क्वेस्टिन पर फोकस करिए और हम देखेंगे कि वो चीज होगी या नहीं होगी व्मेट्स देफिनिटली होगे और खासतोर से अगर यह क्वेस्टिन ऐसा है जो आपको मन में खुशी दे रहा है दिल में खुशी दे रहा है जिससे आपने दिल लगाय हुआ है चाहे यह रुमांटिक हो चाहे कोई ऐसी चीज हो जिससे आपको प्यार हो पक्का होगी ऑज बनी आपके लिए है और आप इसमें बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे बहुत स्ट्रॉं होगा बहुत बढ़िया होगा दिस इस बेरी ब्यूटिफुल पाईल सेकस बहुत अच्छा है और आप यह चीज जानते है आप यह चीज बहुत अच्छा rasa जानते है इसमें transformation four of teacups हाँ यह चीज ज़रूर होगी और stability आएगी और आपकी life में ज़रूर आएगी सिर्फ एक चीज है कि कहीं पर six of hijogs है balance बनाने की जरूवत है आपको ठीक है कहीं पर आप एक जगे पर इतना जादा focus कर रहे हैं आप दूसरी जगे पर चीजे मिस कर दे रहें तो अपने काम में इतना focus कर रहे हैं कि अपना health मिस कर दे रहे हैं दो चीज एक साथ अगर parallelly कर रहे हैं तो एक चीज पर इतना focus है कि दूसरे पर मुश्किल होगा आप नहीं कर रहे हैं तो balance लाने की जरूवत है थोड़ा सा हलका सा कुछ चीजें बदलेंगी और अपने आप बदलेंगी आपको बदलने के ज़रत नहीं अपने आप time के साथ बदलेंगी और balance आ जाएगा ठेक है तो बस आप अपने दोनों तरफ जो भी है दोनों तरफ बराबर से ध्यान दीजे चीजें अच्छी होंगी हाँ ये होगी ये possible है समय आने पर जरूर होगा और ये चीज आपके लिए ही बनी हुई है pile 6 तो बहुत बड़िया आप like, share, subscribe करना मत भूलेगा हम आपसे जल्दी मिलेंगे अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें नमस्ते नमस्ते pile 7 आप सब कर स्वागत है इस वीडियो में जहां हम देख रहे हैं चीज होगी या नहीं होगी आपने चूस किया है ये pile clear coat crystal और wand तो हम देखेंगे कि ये चीज होगी या नहीं होगी सारे पत्ते उपर नीचे हो गए हैं आप मुझे देखेंगे ये चीज होगी या नहीं होगी आपस बहुत सारे cards आ गए हैं तो ऐसा लगता है कि कोई opportunity होने चाहिए romance, same, same आया है pile 6 में भी, सची में, same आया है और ये चीज आपके लिए ही बनी है और उजे ये समझना है कि आप में और इसमें difference क्या है, आप में और pile 6 में difference क्या है क्या difference है, क्या है ये चीज, क्या ये चीज होगी और आप क्या बताना चाहते हैं और फिर से 4 आ गए, चली 4 हो लेते हैं, 2 of cups for most of you, आप शायद ये रुमांटिक रिलेशंचिप के बारे में बात कर रहे हैं queen of pentacles, और अगर रुमांटिक रिलेशंचिप के बारे में बात नहीं कर रहे हैं तो ये जो भी चीज आपके लाइफ में पैसा लेकर राएगा hi priestess, जैसा आप किया है अपने अभी तक उसका फल आपको मिलेगा आपके अच्छे करमों का फल है ये pile 3 तो आप चिंता ना कड़ें pile कौन से हैं? pile 7 है, हाँ आप में और pile 6 में मुझे सिर्फ इतना डिफरेंस नजर आ रहा है कि उनको balance की जरूत थी, आपको चीजें छोड़कर पूरी तरीके से विश्वास करने की जरूत है, ठीक है सही decision लेने की जरूत है आपको, चीजें बदल रही है और सही decide करना है आपको ठीक है, सही राष्टा लेना है आपको, तो pile 6 में क्या था कि सब चीजें सही चल रही है और बहुत perfect है, आपका ये जो भी चीजें बहुत बड़ा change लाएगा आपकी life में ठीक है आपको हो सकता है कुछ चीजों से लड़ना पड़े इसके लिए, जैसे शादी हुई तो बहुत successful marriage होगी लेकिन बहुत समाथ से लड़ना पड़ेगा आपको इसके लिए अगर कोई job हुआ तो कोई काम हुआ, कोई business हुआ तो उसके लिए भी आपको बहुत महनत करने की जुरत है, बहुत सारे obstacles है लेकिन आपको बहुत सादा stability और बहुत strong hold होगा इसके उपर तो जो भी चीज़ है आपके life में आपके लिए है और बहुत strong पैसा लेकर आगी है यह आपके materialistic life में काफी नया addition होगा चाहे यह कुछ भी हो, चाहे यह emotion से related हो, चाहे यह physical चीज़ों से materialistic चीज़ों से related हो, यह चीज़ आपकी life में stability, money यह लेकर आएगी ठीक है बहुत बढ़िया pile 7 हम आपसे जल्दी मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, please like, share, subscribe जरूर करिए, मैं आपसे जल्दी मिलती हूँ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखेगा, नमस्ते